मदध्य परदीश में ज्यसी जैसे चुनाव नसदीक आ रहे हैं। वैसे बैसे राजनीतिक तलू के केंद्रिय नित्रित्वा की दोरे भी उतने ही बठते जा रहे हैं। रसीकड़ी में प्रधान मंत्री नरींद्र मोधी भी शनिवार को मध्य प्रदीश के दोरे पर है लगबग 100 करोड रुपे की लागत से बन रहे भक्तिकाल के दलित संथ रविदास के मंदिर के सामाजिक के साथ साथ राजनीतिक माईने भी हैं आगे बढ़ने से पहले समझते हैं इसका सामाजिक पहलू और इसके लिए बीजेपी द्वारा चलाया गया राज्यव्यापी अभ्याद बीजेपी ने संथ रविदास के मंदिर के लिए सूबे के पाँच अलग-अलग हिस्सों से संथ रविदास समर्सता यात्रा आगाज गया 45 जिलों से गुज्री समर्सता यात्रा समर्सता यात्रा से जुड़े 25 लाख लोग जिसको मिला दलित का साथ सत्ता उसकी इस यात्रा के जरिये बीजेपी के कारिकरता प्रदीश के 20,000 से ज्यादा गावों से मिट्टी और 313 नदियों से जल्ले कर सागर पहुँच रहे हैं जिसका इस्तिमाल मंदिर निर्मार में किया जाना है ये यात्रा प्रदीश के 45 जिलों से होकर गुजरे इस दोरान कई उप यात्राएं और कलश यात्राएं भी इस से जुड़े बीजेपी का दावा है कि जिन 5 रूट से ये यात्राएं गुजरे वहाँ 352 जन सनबाद कारिकरम आयुजित किये गए है लगबग 25 लाख लोग इस दोरान उन से जुड़े बीजेपी का कहना है कि वह इन यात्राओं और संत्रविदास के जरिये समाज में समर्सता का संदेश देना चाहते हैं लेकिन बात सिर्फ इतनी ही नहीं है दरजल मध्यप्रदेश में चुनावी माहौल है ऐसे में हर घटना और हर कारिक्रम में राजनितिक माइने भी है सुबे में सूल से 17 फीसदी आबादी अनुसूचिक जाती यानि की दलित समाज की है मध्यप्रदेश की 220 विधानसभा सीटों में से 35 सीटे दलित समाज के लिए आरक्षित है और कई सीटों पर इस समुदाय का जीत हार तै करने में एहम रोल होता है इतने बड़े वोच बैंक को सुबे की सत्तम में बैठने का सपना रखने वाले दल कभी छोड़ना नहीं चाहेंगे बीजेपी भी इसे जुगत में है इसे रणीती के तहट बीजेपी ने संतरविदास समर्सता रैली निकाली और इसका समापन भी एक भव्यकारिक्रम के तौर पर करनी की ठानी है जिसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी भी हिस्सा लिया है